Exceptions to law of demand. अभी लॉ ऑफ Demand पता चल गया था। लॉ ऑफ Demand क्या बोलता था भाई? प्राइस बढ़ेगा, Demand कम, प्राइस कम, Demand बढ़ेगी, ये बोलता था लॉ ऑफ Demand. इसका ऑपोजिट हो गया एक्सेप्शन। एक्सेप्शन क्या बोलता है? प्राइस बढ़े, Demand बढ़ जाए, प्राइस कम, Demand कम। तो ये तो बताता है डायरेक्ट रिलेशनशिप एक्सेप्शन, और लॉ ऑफ Demand बताता है हमारा इनवर्स रिलेशनशिप। ठीक है ना भाई? हर्ष वर्मा बीकॉम की क्लासेस नहीं चलती मेरे चैनल पर। तो भाई exception to law of Demand का मतलब क्या होगा? प्राइस बढ़ने वाली है, Demand बढ़ने वाली है, प्राइस कम होने वाली है, Demand कम होने वाली है। तो ऐसे कौन-कौन से गुड्स होते हैं, ऐसे कौन-कौन से गुड्स हैं? और यहां पर कुछ ट्रिकी पॉइंट्स हैं जो तुम्हें मैं लिखवा भी दूंगा। सबसे पहला पॉइंट पढ़ने जा रहे हैं हम लोग, उसको बोलने जा रहे हैं गिफेन गुड्स। अब गिफेन गुड्स के बारे में केवल सुन लो। गिफेन गुड्स के साथ क्या होता है? प्राइस बढ़ती है, Demand बढ़ती है, प्राइस कम होती है, Demand कम होती है। क्यों कम होती है, क्या इसके पीछे रीजन है, उसको अभी जानने की जरूरत नहीं है, ठीक है ना। वैसे होता क्या है, मैंने डिटेल में पहले भी Demand के चैप्टर में बता रखा है कि भाई, अ, जो गिफेन गुड्स होते हैं वो सर रॉबर्ट गिफेन ने बताए थे। दो तरह के गुड्स होते हैं, जैसे कि हम बात करते हैं मीट और ब्रेड की। जो अमेरिका का लेबर होता था वो मीट और ब्रेड खाता था। मीट और ब्रेड में से मीट तुम्हारा सुपीरियर प्रोडक्ट होता था और ब्रेड तुम्हारी इंफीरियर प्रोडक्ट होती है। और जब दोनों के प्राइसेस बढ़ने लगते हैं तो भाई पेट भरने के लिए आपको ब्रेड ज्यादा खानी पड़ेगी, मीट कम खाना पड़ेगा। तो प्राइस भी बढ़ रहा है ब्रेड का और Demand भी बढ़ने लगती थी ब्रेड की, इसलिए इंफीरियर गुड्स जो है आपके, या जिसको हम गिफेन गुड्स बोलते हैं, वो लॉ ऑफ Demand को फॉलो नहीं करता है। ये रीजन है, बस इतना ही से जानना है तुमको, इससे ज्यादा जानने की जरूरत नहीं है। दूसरा है articles of snob appeal. Articles of snob appeal, snob appeal, snob appeal का मतलब क्या है? लग्जरी गुड्स की Demand. क्या बोलते हैं भैया इसको? लग्जरी गुड्स की Demand, स्टेटस सिंबल के लिए Demand, महंगी पेंटिंग खरीदना, महंगी ड्रेसेस खरीदना, वो सारी चीजें क्या हो जाएंगी आपकी? Snob appeal, articles of snob appeal. इसी को हम लोग बोलते हैं कंस्पिकुअस कंजम्पशन। इसी चीज को कंस्पिकुअस कंजम्पशन भी बोला जाता है मेरे बाद। भाई आपको बुक, अ, में, अ, इस तरह के लोगों के नाम याद करने की जरूरत नहीं है, वेबलन ने नाम दिया था वैसे। खैर आगे बढ़ते हैं। Expectation about future prices, expectation about future prices. Expectation about future prices का मतलब क्या है? अगर फ्यूचर में प्राइस बढ़ने वाले होंगे तो डिमांड आज कम हो जाएगी। हम लोग सोचते हैं कि भाई फ्यूचर में प्राइस बढ़ जाएगा, आज ही डिमांड कर लो, चाहे आज सामान महँगा मिल रहा हो। हमको ऐसा डर लगता है कि भाई फ्यूचर में और महँगा मिलने लगेगा, ऐसा कर रहा है आज ही डिमांड ले लो चाहे जितना प्राइस बढ़ाओ। एक्सपेक्टेशन अबाउट फ्यूचर प्राइसेस। तीसरा क्या है? फोर्थ, इमरजेंसीज। अभी आपने देखा ना कोविड में क्या हो रहा था, कोविड में भाई सिलेंडर महँगे मिल रहे थे, इमरजेंसी हो गई थी, ठीक है भाई, महँगे दरों पे भी लोग ले रहे थे सामान, तो वो इमरजेंसी लग गई। और ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, quality, quality price relationship. Quality price relationship. हम में से अधिकतर लोग समझते हैं कि महँगा है तो बेहतर है, सस्ता है तो खराब है। यह सोचना क्वालिटी प्राइस रिलेशनशिप दर्शाता है भाई, यह बताता है क्वालिटी प्राइस रिलेशनशिप। बात समझ में आ रही है? Quality price relationship in terms of कि भाई महँगा है तो ज्यादा डिमांड करो भैया, महँगा अच्छा होगा, महँगा है तो। फिर क्या लिखा है? चेंज इन फैशन। भाई चेंज इन फैशन, भाई सामान हमारा महँगा आ रहा है, नया फैशन के हिसाब से है तो भी लोग खरीदते हैं, और ज्यादातर लोग फैशन को एक प्राइमरी रीजन समझते हैं, अ, कपड़े खरीदने का। बीट जितना भी महँगा आ जाए, पहले वो बेल बॉटम चलती थी, फिर वो आउटडेटेड हो गई। आज के डेट में देखो लड़कियों को वापस से वो आ चुके हैं मार्केट में, चाहे भले ही महँगा मिल रहा हो लेकिन नहीं लेना है तो लेना है भाई। दीदी ने बोला चाहिए तो चाहिए, लेना पड़ेगा उनको। चेंज इन फैशन। तो I hope तुम्हें यहां तक ये छह पॉइंट क्लियर हो गए होंगे।